Hey friends, I am Pratima और Pratima Creations में आपका स्वागत है। तो आज मैं आपके लिए फिर अपने हाथों से बनी हुई कुछ पुरानी साड़ियों की, ड्रेसों की डिज़ाइन शेयर करूँगी। तो मैं पूरी कोशिश करूँगी कि आपको यह ड्रेस अच्छे तरह से समझ में आए, ताकि आप इनको देखकर आप भी अपनी पुरानी साड़ियों से नई ड्रेस बना सकें। तो आपने मेरी पिछली वीडियो में मुझे काफ़ी प्यार दिया है, इस टाइप की मैंने जो आपको वीडियो डाली हैं तो उन, उनसे मुझे मतलब काफ़ी अच्छा रिस्पांस दिया है आपने, तो इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो आप फिर मैं आपके लिए अपनी बनाई हुई ड्रेसों की डिज़ाइन शेयर करूँगी और मैं पूरी कोशिश करूँगी कि आपको ये ड्रेस अच्छे से समझा सकूँ ताकि आप भी इनको अपने आप बना सकें। तो वीडियो शुरू करते हैं।
तो देखिए फ्रेंड्स, पहला मैंने जो अपनी ड्रेस तैयार की थी, ये मेरी बेटी की ड्रेस है, तो इसको मैंने बनाया था। तो इसकी ये, इसकी एक मेरे पास सिल्क की साड़ी थी, तो वो सिल्क की साड़ी में एक थोड़ा चमकीला शाइनिंग वाला बॉर्डर था, तो उसको मैंने यूज़ नहीं किया, उसको निकाल के अलग कर दिया था। और जो प्लेन फैब्रिक था उससे मैंने इसका घेर बनाया है और मैंने इसको एक कली वाला गाउन बनाया है, इसकी कली काट कर। और इसकी जो मैंने ऊपर चोली पार्ट बनाई है वो मैंने हाफ एंड हाफ किया है। इसमें मैंने एक फैब्रिक परचेज़ किया मार्केट से, ब्लैक कलर का फैब्रिक लिया था और एक रेडीमेड गला लिया जो मार्केट में इजीली मिल जाते हैं आजकल गले। तो मैंने इस गाउन में अलग अलग से गला लगाया डिज़ाइनर लुक देने के लिए। और इसकी स्लीव्स को मैंने थोड़ा सा ना कट, मतलब थोड़ा सा ऊपर से अटैच नहीं किया, थोड़ा खुला रहने दिया ताकि थोड़ा सा कट स्लीव्स में ये दिखाई दे। तो इससे लुक थोड़ा सा इसका डिज़ाइनर लुक आया है। तो मार्केट में थोड़े से रेडी रेडीमेड टाइप इसी टाइप से गाउन आते हैं, तो मैंने वही थोड़ा बनाने का कोशिश किया है इसको। और बैक पर इसके हाफ एंड हाफ में ऐसे इसको अटैच किया है इसके चोली को। तो ये देखिए, और पीछे से इसका यू शेप गला दिया है। और इस पार्ट को मैंने ये देखिए, और इसकी स्लीव्स पर मैंने पाइपिंग लगाई है और बाद में इसकी बाजू को अटैच किया है। देखिए, उसमें मैंने कप्स भी लगाए हैं, हल्के कप्स लगाकर इसको बनाया है।
ताकि इसका लुक बिल्कुल रेडीमेड आए और फिटिंग बहुत अच्छी आए। इसमें मैंने आगे थोड़ी चुन्नट डाल के भी इसको बनाया है और इसमें टोटल मैंने बारह कलियाँ लगाई हैं। आगे और पीछे, आगे आगे भी बारह, पीछे भी बारह, इस टाइप से मैंने टोटल चौबीस कली का इसको गाउन बनाया है। आप चाहें तो इसको अनारकली भी बना सकते हैं नीचे बॉर्डर लगाकर, तो ये अनारकली भी बन जाएगा, लेकिन मुझे गाउन वाला लुक चाहिए थे, इसलिए मैंने नीचे इसमें कोई बॉर्डर अटैच नहीं किया। तो ये ओवरऑल बहुत ही सुंदर गाउन मेरा बना है। तो जब इसको पहनती है मेरी बेटी तब बिल्कुल ये ऐसा लगता है जैसे बाज़ार से रेडीमेड ही लिया है, बट मैंने ये अपनी पुरानी साड़ी से बनाया है। और ये गाउन मेरा इतना प्यारा बना है कि ये देखने में बहुत ही रिच लगता है। ये देखिए इसकी कलियाँ बिल्कुल इतनी प्यारी लगती हैं देखने में, एकदम उभर के इसकी कलियाँ आती हैं। तो ये देखिए ये ओवरऑल बहुत ही सुंदर आउटफिट है मेरा। तो आप भी इस टाइप से अपनी पुरानी साड़ियों को यूज़ करके इस टाइप से गाउन बना सकते हैं कलियाँ वाली। आप चाहें तो अम्ब्रेला भी बना सकते हैं, लेकिन मैंने काफ़ी पहले काफ़ी डिज़ाइन है मतलब अपनी ड्रेस हैं जो मैंने अम्ब्रेला ही बनाई हैं। या ये मैंने आ, कली वाली पहली गाउन थी जो मैंने कली वाली बनाई है और ये मैंने काफ़ी साल पहले बनाई थी, बट मैं इसकी वीडियो बना नहीं पाई थी। और इसके अंदर मैंने एक लाइनिंग भी यूज़ की है, तो इससे इसको और अच्छा बेस मिल गया है। और इसके अंदर मैं कैन कैन वाला एक पेटीकोट भी यूज़ करती हूँ। मैंने एक पेटीकोट बना रखा है कैन कैन वाला अलग से, तो मैं उसको किसी भी गाउन के अंदर पहन लेती हूँ या अपने उसके लहंगे के अंदर पहनना होता है तो लहंगे के अंदर भी पहन लेती हूँ। मैं उस उसकी कैन कैन वाले पेटीकोट की भी पिक्स आपको दिखाऊंगी। मैंने एक पेटीकोट बना के रखा है, उसकी भी पिक मैं आपको दिखाऊंगी और मैंने कैसे बनाया मैं आपको आपको अगली वीडियो में दिखाऊंगी कि वो मैंने गाउन पेटीकोट किस टाइप से बनाया है। तो ये देखिए एक मेरा गाउन ये बन गया था। तो ए, ए, इसको पहनने के बाद ये गाउन मेरा कैसा लगता है तो इसकी पिक या वीडियो मैं वीडियो के सबसे लास्ट में दिखाऊंगी। तो आप वीडियो को एंड तक देखिए तो आपको पता लग जाएगा कि मेरा गाउन किस तरह लगता है पहनने में। और सेकंड जो मैं ड्रेस दिखाने वाली हूँ वो ये वाली ड्रेस है। इसकी वीडियो मैं आपको पहले बता चुकी हूँ, पर मेरे कल व्यू कई व्यूअर्स ऐसे हैं जो बोल रहे हैं कि आपने इसकी सिर्फ पिक्स ही दिखाई है, ये ड्रेस आपकी बहुत बहुत ही प्यारी और ब्यूटीफुल है, तो आप इसको एक बार फिर से शो करिए स्क्रीन पर। तो मैं अब आपको एक बार फिर से इसको वीडियो बनाकर दिखा रही हूँ। तो ये अब मैं इसको अच्छे ठीक तरह से बता रही हूँ ताकि आप इसको इजीली इसको बना सकें देखकर। तो गाइस देखिए ये मैंने आगे से खुली हुई ड्रेस थी, इंडो वेस्टर्न लुक दिया है इसमें थोड़ा सा। तो ये मैंने पूरी आगे से चोली से नीचे तक के पार्ट को पूरा ओपन रखा है फ्रंट वाले को।
और इसके जो एक एक तरफ़ साड़ी के एक तरफ़ तो बॉर्डर होती है पल्लू वाले पार्ट में तो ये ओवर मतलब जो जो बॉर्डर थी तो उसको मैंने निकाला नहीं और नीचे वाले पार्ट के बॉर्डर को नहीं निकाला साड़ी के, वो वैसे ही रहने दिया। तो जो साड़ी हम ऊपर से पेटीकोट के अंदर खुरसते हैं, उसको उस उस वाली बॉर्डर को मैंने पूरा निकाल के और जो साड़ी के जो लास्ट में पार्ट होता है, उस तरफ़ जो बॉर्डर नहीं होती, उसमें मैंने लगा दिया, उसको अटैच कर दिया। तो पूरी साड़ी को मैंने आगे और पीछे बॉर्डर को अटैच कर दिया, इस तरह से करा है। और देखिए इसमें मैंने इस टाइप से लटकन भी लगाए थे बनाकर। तो इसके लटकन मैंने एक एक प्रिंटेड साड़ी जो प्रिंटेड कपड़ा था उससे बनाया और एक प्लेन से बनाया है। तो इसके टसल्स मैंने इस टाइप से बनाकर एक एक प्रिंटेड और एक प्लेन बनाकर लगाए हैं। तो ये इस टाइप से लग रहे हैं देखने में, काफ़ी अच्छे लगते हैं ये टसल्स, बहुत लोगों ने इसको पसंद किए हैं। तो इसके अगर आपको बनाना देखना है तो ये मैं अगली वीडियो में डालूँगी। ये वीडियो मेरी काफ़ी लेंथ ही हो जाती, इसलिए मैंने इस वीडियो में इसके कैसे बनाते हैं इसका तरीका नहीं दिखाया। अगर आपको देखना है तो मेरे, प्लीज़ मेरे चैनल को पहले सब्सक्राइब कीजिए, अगर नहीं किया है तो मैं अगली वीडियो में इसको बनाने का तरीका ज़रूर बताऊंगी। और इस, इसकी मैंने जो चोली जो बनाई थी वो मैंने प्रिंटेड थी और इसमें चुन्नट भी डाली आगे से ताकि इसकी फ़िटिंग ठीक से आए। इसमें पीछे मैंने ये चुन्नट डाली है ताकि इसकी फिटिंग काफ़ी अच्छी आती है। और ये पूरे आगे पीछे मैंने इसमें कुछ गैदर्स वगैरह डालकर छोटी छोटी बारीक चुन्नट या गैदर्स भी कह लो उसको, तो मैंने इस टाइप से इसको, इसके पूरे घेर को बनाया है। ये देखिए इसके लटकन इसके लटकन काफ़ी अच्छे लगते हैं देखने में। ये देखिए, अब मैं इसको बताऊंगी कि मैंने इसके घेर को किस तरह से जोड़ा है। तो ये देखिए मैंने साड़ी के दो पार्ट होते हैं, दोनों पार्टों में आगे आ, मतलब स्टार्टिंग से लेकर एंड तक दोनों तरफ़ मैंने इसके बॉर्डर को अटैच कर दिया है। जो ऊपर से बॉर्डर निकला था उसको निकाल कर इसके स्टार्टिंग में और एंड में इसको बॉर्डर को अटैच कर दिया। ये देखिए नीचे भी इसका बॉर्डर ऐसा ही रहने दिया, नीचे के बॉर्डर को मैंने बिल्कुल नहीं निकाला। ये देखिए ये ऐसा ही रहने दिया इस साड़ी को।
और इसकी चोली मैंने इसकी जो ब्लाउज़ पीस था उससे बनाई है इसकी चोली को मैंने, ये। और ये देखिए, और जो मैंने आगे का जो पार्ट बनाया वो मैं बताने वाली हूँ अब। ये देखिए तो मैंने आगे कैसे इस इसके नीचे के पार्ट को मैंने कैसे अटैच किया है चोली से, ये देखिए मैंने जो एक से एक आ, स्टार्टिंग का जो पार्ट था उसको मैंने पहले अटैच करके उसमें चोली में ये देखिए यहाँ से अटैच किया है बिना गैदर्स दिए, इसमें गैदर्स नहीं डाली है, सिंपल ही ऐसे अटैच कर दिया है इससे। और फिर देखिए छोटे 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 चुन्नट डाली है मैंने इसमें, ये देखिए बिल्कुल सेंटर पॉइंट पे लिया है जैसे मैं दिखा रही हूँ। ये देखिए बिल्कुल सेंटर इसके बिल्कुल चोली के जो सेंटर पॉइंट से इसको कट दिया है, ये देखिए। और ऐसे मैंने गोलाई में आगे से पीछे तक इसको साड़ी को, पूरी साड़ी को आगे से पीछे तक गैदर्स देकर बारीक बारीक मैंने पहले सुई से, हाँ ये पूरे चारों तरफ राउंड में सुई से छोटे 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 गैदर्स डाले हैं। और जितनी मेरी चो मतलब मुझे चोली की मेरी कमर थी उससे थोड़ा सा दो इंच फालतू लेकर ज़्यादा लिया है मैंने दो इंच, और सारी कमर पर पूरे उसमें गैदर्स डाले हैं। और मैंने धागे से पहले सुई से धागे में गैदर डाल लिए थे और और उस उस धागे को मैंने अपनी कमर से नाप लिया था, जितनी मेरी कमर थी और उस उससे मतलब नाप के और उसके गैदर्स को डाला था और फिर नाट लगाकर उसको बंद कर दिया था। फिर मैंने वो वैसा ही रहने दिया। अगर अब भी आपको ये चीज़ समझ में नहीं आ रही तो मैं अगली वीडियो में आपको बहुत अच्छे से इसको पूरी तरह से समझा कर आपको बताऊंगी, बनाकर दिखाऊंगी कि ये मैंने किस टाइप से ये मैंने अपनी कुर्ती, सॉरी ये मैंने इंडो वेस्टर्न बनाया था। पहले आप इसका लुक ठीक से देखिए कि ये किस टाइप की साड़ी से बनती है, इसका ओवरलुक कैसा है। इसको आप जीन्स पे भी कैरी कर सकते हैं, जीन्स पे भी पहन सकते हैं, इसको आप कोई पैंट पर भी डाल सकते हैं। तो ये बहुत ही ज़्यादा देखने में प्यारी लगती है। तो ये मेरा एक सेकंड आउटफिट था ये आज का। और जो थर्ड मैंने जो बनाया था, ये एक मेरे पास एक नेट की चुन्नी थी जो मैं काफ़ी बार इसको डाल चुकी थी। तो अब ये क्या हुआ कि मेरे पास जो सूट था जिस पे मैं डालती थी वो सूट अब मेरा ख़राब हो गया था और चुन्नी ही मेरी ठीक से रह गई थी। तो फिर मैंने सोचा कि इसका मैं कुछ अलग से आउटफिट बनाती हूँ। तो मैंने इस चुन्नी को एक लॉन्ग shrug बनाया है, जिसको मैं एक प्लेन कुर्ती पर भी डालती हूँ, ये ब्लू कलर की, तो काफ़ी ब्यूटीफुल लगती है ये। तो ये मैंने कट स्लीव बनाया है इसको।
और इसका नेक कुछ इस टाइप से बनाया है, नेहरू गला कहते हैं इसको, इस टाइप से बनाया है। देखिए। और आगे से ये मेरी जितनी चुन्नी थी मैंने उसको, इसका पूरा पार्ट आगे का चुन्नी से दिया है। और जितना भी पार्ट आया और इसको भी मैंने कलियों में काट कर ही अटैच किया है। ये देखिए इसमें मैंने ये देखिए इसमें मैंने चार कली इस पार्ट, एक तरफ़ के पार्ट में और चार कली इस तरफ़ के पार्ट में लगाई है। तो टोटल आठ कली आगे और आठ कली पीछे दी है। ये देखिए, और इसकी चोली को मैंने अलग अलग से काटा है, अलग से चोली बनाकर और नीचे के पार्ट को अलग से बनाया है। ये देखिए, और ये इस टाइप से इसमें आगे इसमें मैंने लेस भी अटैच की है अलग से, इसमें मैचिंग करती हुई लेस भी लगाई है इसके आगे के फ्रंट स्लीव फ्रंट वाले पार्ट पर। तो इसका लुक इस, इस तरह से आया है और इसमें मैंने एक लाइनिंग भी यूज़ की है स्किन कलर की। और पीछे का पार्ट इसका मैंने एक नेट का फैब्रिक अलग से लेकर और उसमें भी कलियाँ ही अटैच की हैं, लगाकर कलियों वाला ही बनाकर इसको पीछे के पार्ट को प्लेन बनाया और ऊपर की जो चोली पार्ट था उसको आगे की चुन्नी वाले कपड़े से ही बनाया है मैंने प्रिंटेड। तो ये मेरी एक बहुत ही सुंदर shrug बन गई है। और इसमें मैंने कैन कैन सॉरी, इसमें मैंने लाइनिंग भी यूज़ की है ताकि इससे थोड़ा सा हैवी फ्ले इसका थोड़ा सा हैवी लुक आए पहनने पर, ताकि ये थोड़ी हल्की सी ना लगे पहनने पर और ट्रांसपेरेंट भी नज़र आती, इसलिए मैंने इसमें लाइनिंग भी यूज़ की है। तो कैसी लगी फ्रेंड्स आपको मेरी ये shrug? तो ये आइडिया आपको कैसा लगा फ्रेंड्स मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि ये shrug वाला आइडिया आपको कैसा लगा। ये पहनने में बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगती है। इसको किसी भी प्लेन कुर्ती के साथ आप पहन सकते हैं तो इसका ओवरऑल लुक बहुत ही प्यारा आता है। ये पहनने में कैसी लगती है तो मैं इसको।